प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
चार सितंबर बुधवार। पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस के पहले पत्र से। भाइयों, मैं उस समय आप लोगों से उस तरह बातें नहीं कर सका जिस तरह आध्यात्मिक व्यक्तियों से की जाती हैं। मुझे आप लोगों से उस तरह बातें करनी पड़ी जिस तरह प्राकृत मनुष्यों से मसीह में निरे बच्चों की तरह की जाती है। मैंने आपको दूध पिलाया, मैंने इसलिए आपको ठोस भोजन नहीं दिया कि आप इसे नहीं पचा सकते थे। आप इस समय भी इसे पचा नहीं सकते क्योंकि आप अब तक प्राकृत हैं। आप लोगों में ईर्ष्या और झगड़ा होता है। क्या यह इस बात का प्रमाण नहीं कि आप प्राकृत हैं और निरे मनुष्यों जैसा आचरण करते हैं? जब कोई कहता है मैं पौलुस हूँ और कोई कहता है मैं अपोलो का हूँ, तो क्या यह निरे मनुष्य जैसा आचरण नहीं है? अपोलो क्या है, पौलुस क्या है? हम तो धर्म सेवक मात्र हैं जिसके माध्यम से आप विश्वासी बने। हम में प्रत्येक ने वही काम किया जिसे प्रभु ने उसको सौंपा है। मैंने पौधा रोपा, अपोलो ने उसे सींचा, किंतु ईश्वर ने उसे बड़ा किया। न तो रोपने वाले का कोई महत्व है और न सींचने वाले का, बल्कि वृद्धि करने वाले अर्थात ईश्वर का महत्व है। रोपने वाला और सींचने वाला एक ही काम करते हैं और प्रत्येक अपने अपने परिश्रम के अनुरूप अपनी मजदूरी पाएंगे। हम ईश्वर के सहयोगी हैं और आप लोग हैं।
ईश्वर की खेती, ईश्वर के मंदिर। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चार वाक्य अड़तीस से चौवालीस तक। वे सभागृह से निकलकर सीमोन के घर गए। सीमोन की सास तेज बुखार में पड़ी हुई थी और लोगों ने उसके लिए उनसे प्रार्थना की। ईसा ने उसके पास जाकर बुखार को डांटा और बुखार जाता रहा। वह उसी क्षण उठकर उन लोगों के सेवा सत्कार में लग गई। सूरज डूबने के बाद सब लोग नाना प्रकार की बीमारियों से पीड़ित अपने यहाँ के रोगियों को ईसा के पास ले आए। ईसा एक एक पर हाथ रखकर उन्हें चंगा करते थे। अबदूत बहुतों में से ये चिल्लाते हुए निकलते थे, आप ईश्वर के पुत्र हैं। परंतु वह उनको डांटते और बोलने से रोकते थे, क्योंकि अबदूत जानते थे कि वो मसीह हैं। ईसा प्रातःकाल घर से निकलकर किसी एकांत स्थान में चले गए। लोग उनको खोजते खोजते उनके पास आए और अनुरोध करते रहे कि वह उनको छोड़कर नहीं जाएँ। किंतु उन्होंने उत्तर दिया, मुझे दूसरे नगरों को भी ईश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाना है, मैं इसलिए भेजा गया हूँ। और वे यहूदिया के सभागृहों में उपदेश देते रहे। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस के पहले पत्र के अध्याय तीन से लिया गया था। कोरिन्थ एक शहर था और वहाँ पर पौलुस ने करीब डेढ़ साल तक सुसमाचार की घोषणा का कार्य किया। बहुत सारे लोगों ने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया और एक अच्छी खासी कलीसिया का सृजन हुआ। विश्वासियों का एक बहुत बड़ा समुदाय वहाँ पर बना। उसके बाद पौलुस वहाँ से चला गया। बाद में पौलुस को वहाँ की कलीसिया के बारे में कुछ संदेश प्राप्त हुआ कि उस कलीसिया में क्या-क्या गड़बड़ियाँ आ गई हैं। पौलुस के जाने के बाद कई अन्य विश्वासी मसीही वहाँ पर सुसमाचार की घोषणा के लिए आए और उनमें से अपोलोस और पीटर महत्वपूर्ण लोग हैं। अपोलोस सुसमाचार की शिक्षा में बहुत तेज थे और बहुत सारे लोग उनके साथ लग गए। कुछ लोग पीटर के साथ लग गए, अन्य लोग पौलुस के साथ लग गए। इस प्रकार को-, कोरिन्थ की कलीसिया में लोगों में दलबंदी आ गई। कुछ लोग पौलुस को अपने गुरु और अगुआ मानने वाले, कुछ लोग अपोलोस को अपने गुरु और अगुआ मानने वाले, कुछ लोग पीटर को अपने अगुआ और गुरु मानने वाले, और वे आपस में झगड़ते थे। वे आपस में चर्चा करते थे कि पौलुस के क्या-क्या गुण हैं, अपोलोस के क्या-क्या गुण हैं, पीटर के क्या-क्या गुण हैं। एक दूसरे की तुलना करने लगे, बिल्कुल सांसारिक जैसे। पौलुस को इसकी खबर मिली और पौलुस वहां के लोगों को सचेतते हैं या उनसे कहते हैं कि आप लोगों में ईर्ष्या और झगड़ा होता है, क्या यह इस बात का प्रमाण नहीं कि आप प्राकृत हैं और निरे मनुष्यों जैसा आचरण करते हैं? आप प्राकृत हैं, सांसारिक हैं। पौलुस ये बताना चाहते हैं कि कलीसिया प्रभु यीशु की है। कलीसिया कोई प्रतियोगिता का मंच नहीं है कि कौन बड़ा है, कौन अच्छा है, बल्कि कलीसिया प्रभु यीशु की है और कलीसिया का केंद्र यीशु है। न पौलुस है, न अपोलोस है और न पीटर है। इसीलिए संत पौलुस कहते हैं, पौलुस क्या है, हम तो धर्म सेवक मात्र हैं जिनके माध्यम से आप विश्वासी बने। हमने प्रत्येक ने वही कार्य किया जिसे प्रभु ने उसे सौंपा। मैंने पौधा रोपा, अपोलोस ने उसे सींचा, किंतु ईश्वर ने उसे बड़ा किया। न तो रोपने वाला का, वाले का महत्व है और न सींचने वाले का, बल्कि वृद्धि करने वाला अर्थात ईश्वर का ही महत्व है। रोपने वाला और सींचने वाला एक ही काम करते हैं और प्रत्येक अपने अपने परिश्रम के अनुभू-, अनुरूप अपनी मजदूरी पाएगा। हम ईश्वर के सहयोगी हैं और आप लोग हैं ईश्वर की खेती और ईश्वर का भवन। पौलुस कोरिन्थ की कलीसिया को समझाते हैं, इन सारी बातों को लेकर झगड़ा करना तर्कहीन है और विश्वास के विरुद्ध है, क्योंकि कलीसिया का केंद्र यीशु है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज भी मुझे ये सारी बातें देखने को मिलती हैं। कितने ही सुसमाचार के प्रचारक और उनके शिष्यों के बीच झगड़ा होते हैं, तुलना की जाती है, दलबंदी होती है।
अगुओं के बीच में झगड़ा होता है, सुसमाचार के सेवक सेविकाओं के बीच में झगड़ा होता है, यहाँ तक कि मीडिया में आता है, शिष्यों के बीच में झगड़ा होता है। कलीसिया में एक बात को जानना जरूरी है कि ख्रीस्त ही कलीसिया का केंद्र है। हमारे आश्रम में मैंने प्रारंभ से ही लोगों को समझाया है कि आपका विश्वास यीशु पर है, ना कि मुझ पर है। और इसलिए मुझसे मिलने बहुत कम लोग आते हैं, यीशु से मिलने बहुत सारे लोग आते हैं। प्रभु यीशु ने स्वयं हमें बताया है कि मसीह को छोड़कर और कोई भी हमारे आचार्य बनने योग्य नहीं है। हर मसीही और विश्वासी को इस बात को जानना जरूरी है कि संसार में कोई भी मनुष्य हमारे अनुकरण के योग्य नहीं है। एकमात्र यीशु ही हमारे अनुकरण के योग्य हैं। दलबंदी, मनुष्यों को अपना सब कुछ समझना, ये सब अध्यात्म के खिलाफ है। ये सब नैसर्गिक हैं, प्राकृत हैं, आध्यात्मिक नहीं है। हर विश्वासी को, हर मसीही को यीशु केंद्रित जीवन जीना चाहिए, किसी अगुआ केंद्रित नहीं, किसी गुरु केंद्रित नहीं, किसी मनुष्य केंद्रित नहीं, बल्कि यीशु केंद्रित जीवन जीना चाहिए। आश्रम में भी मैं देखता हूँ, कभी-कभी लोग मनुष्यों को ज़्यादा महत्व देते हैं, मनुष्यों को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, ना कि यीशु को महत्व देते हैं। लेकिन मैंने देखा है, जो लोग यीशु को महत्व देते हैं, यीशु को केंद्र बनाते हैं, उनके जीवन में यीशु के बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार देखने को मिलते हैं। लेकिन जो मनुष्यों के पीछे चलते रहते हैं, वे भटकते रहते हैं, एक मनुष्य से दूसरा मनुष्य। हम कुरिन्थ की कलीसिया से ये सीखें कि उन्होंने जो किया वो गलत है। हमें यीशु केंद्रित, ख्रीस्त केंद्रित जीवन जीना चाहिए। और आज का सुसमाचार संत लूकस के सुसमाचार की अध्याय चार से लिया गया था। आज के सुसमाचार में हमें प्रभु यीशु के सेवा कार्य का एक संक्षिप्त वर्णन मिलता है। प्रभु यीशु रोगियों को चंगा करते थे। प्रभु यीशु अवदूतग्रस्तों को अवदूतों से छुटकारा दिलाते थे।
प्रभु यीशु अपने पिता की सेवा करते थे, प्रार्थना में समय बिताते थे। प्रभु यीशु सभागृहों में जाकर ईश्वर के राज के बारे में शिक्षा दिया करते थे। आज के सुसमाचार में हमने सुना, वे सभागृह से निकलकर सीमोन के घर गए। सीमोन की सास तेज बुखार में पड़ी हुई थी और लोगों ने उसके लिए उनसे प्रार्थना की। सीमोन ने नहीं कहा कि प्रभु मेरी सास बुखार से पीड़ित हैं, बल्कि लोगों ने उसके लिए उनसे प्रार्थना की और ईसा ने उसके पास जाकर बुखार को डांटा और बुखार जाता रहा। यीशु ने बुखार को डांटा और बुखार जाता रहा। सुसमाचार में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु ने आंधी को डांटा, समुद्र को डांटा। प्रभु यीशु ने अबदूतों को डांटा, क्योंकि प्रभु के अंदर अधिकार था, सामर्थ्य था। प्रभु ने प्रार्थना नहीं की कि हे पिता इस बहन पर दया कर, इसे चंगा कर। प्रभु ने लाजरुस की कब्र के सामने खड़े होकर यह नहीं कहा कि हे पिता लाजरुस को जिंदा कीजिए, बल्कि प्रभु ने आदेश दिया, डांटा, क्योंकि प्रभु के अंदर यह सामर्थ्य था और प्रभु ने हमें भी यह सामर्थ्य दिया है। लूकास के सुसमाचार के अध्याय 10 वाक्य 19 में प्रभु कहते हैं कि मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं और सब बैरियों की सारी शक्तियों को कुचलने का सामर्थ्य दिया है। प्रभु ने अपने शिष्यों को यह सामर्थ्य दिया है। तो प्रभु ने डांटा और बुखार जाता रहा। नतीजा क्या हुआ? वह उसी क्षण उठकर उन लोगों के सेवा सत्कार में लग गई। सीमोन की सास चंगी होने के बाद यूँ ही नहीं रही, बल्कि वो प्रभु की सेवा करने लगी, प्रभु के लोगों की सेवा करने लगी। मैंने कई लोगों को देखा है जो बड़े-बड़ी चंगाइयाँ पाए हैं, लेकिन उसके बाद वे प्रभु को भूल जाते हैं, प्रभु के लोगों को भूल जाते हैं, बस। लेकिन यहाँ पर हमें पढ़ने को मिलता है, उसी क्षण उठकर उन लोगों की वो सेवा सत्कार करने लगी। प्रभु ने हमें जो कुछ दिया उसके लिए हमें प्रभु को धन्यवाद देना है और बांटना है, लोगों की सेवा करनी है। आगे हम पढ़ते हैं कि सूरज डूबने के बाद सब लोग नाना प्रकार के बीमारियों से पीड़ित अपने यहाँ के रोगियों को ईसा के पास ले आए। ईसा एक एक पर हाथ रखकर उन्हें चंगा करते थे।
यीशु के हाथ के द्वारा ईश्वर का सामर्थ्य उनके अंदर कार्य कर रहा था। यीशु के हाथ में ईश्वर का सामर्थ्य था। यीशु के हाथ के द्वारा ईश्वर की करुणा और दया उनकी ओर बह रही थी। इतना ही नहीं, अबदूतग्रस्त चिल्लाते थे, अबदूत चिल्लाते थे। वचन में लिखा हुआ है, क्योंकि अबदूत जानते थे कि वह मसीह है। सुसमाचार में बार बार ये पढ़ने को मिलता है कि अबदूत यीशु को पहचान जाते थे कि ये मसीह है, ईश्वर का पुत्र है। अगला हम पढ़ते हैं, ईसा प्रातःकाल घर से निकलकर किसी एकांत स्थान में चले गए। प्रभु यीशु सेवा करते थे लोगों की, उसके साथ साथ अपने पिता की भी सेवा करते थे। बड़े सवेरे उठकर पिता के सानिध्य में बैठने के लिए समय निकालते थे। प्रभु पिता से प्राप्त करते थे और लोगों में बांटते थे। पिता से ऊर्जा प्राप्त करते थे, पिता से सामर्थ्य प्राप्त करते थे, प्रेम प्राप्त करते थे, ज्ञान प्रज्ञा प्राप्त करते थे और लोगों में बांटते थे। पिता की सेवा में लग गए। आगे हम पढ़ेंगे कि वे यहूदिया के सभागृहों में उपदेश देते रहे। चारों ओर घूम घूम कर सभागृहों में जाकर ईश्वर के राज्य का रहस्य लोगों को समझाते थे। प्रभु यीशु का संपूर्ण जीवन ईश्वर के लिए और ईश्वर के राज्य के लिए समर्पित था। उनके रग रग में, उनके शरीर के कण कण में ईश्वर और ईश्वर का राज्य बसा हुआ था। यीशु ईश्वर के राज्य का दूत बने। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम मसीही होते हुए, विश्वासी होते हुए यूँ ही नहीं बुलाए गए हैं। हमें भी यीशु की तरह ईश्वर के राज्य के लिए काम करने की आवश्यकता है। आप विवाहित हों, परिवार में रहते हों, अविवाहित हों, धर्म समाजी हों, पुरोहित हों, हम सभी को ईश्वर के राज्य के लिए काम करना है। यीशु की तरह पूरी तरह समर्पित होकर अपने परिवार में पारिवारिक जिम्मेदारियाँ निभाने के बावजूद हमें ईश्वर के राज्य के लिए समय निकालने की जरूरत है। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु, धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर दिन के लिए, इस समय के लिए धन्यवाद देते हैं। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, हम तेरा अनुसरण करें, तेरा अनुकरण करें। ईश्वर के राज्य से ओतप्रोत होकर उस राज्य के प्रसार के लिए जितना हो सके हम कर सके। ये प्रभु यीशु इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन बने, आशीष का दिन बने। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।